जय हिंद साथियों, नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। हम सब ने एक खबर सुनी है कि अब सभी अस्पतालों में ECHS के जरिए इलाज मुफ्त होगा, चाहे वो Empanelled है या फिर Non-empanelled। एक न्यूज़पेपर की कटिंग जिसे आपने भी देखा होगा और आगे शेयर किया होगा, जिसमें लिखा हुआ है सरकारी कर्मचारियों को कोर्ट ने दी राहत। क्या राहत है, हम इस वीडियो में समझेंगे। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को 44 लाख वर्तमान और रिटायर्ड केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ी राहत देते हुए कहा कि CGHS देश के सभी निजी अस्पतालों में लागू होगा, चाहे वो पैनल में शामिल हो या फिर नहीं हो। कोर्ट ने कहा कि अच्छी मेडिकल सुविधाएं पाना प्रत्येक सरकारी कर्मचारी का अधिकार है, इसलिए केंद्र सरकार ऐसे किसी भी बिल का भुगतान करने से मना नहीं कर सकती। अगर सरकारी कर्मचारी ने पैनल में नहीं शामिल किसी भी प्राइवेट अस्पताल में इलाज कराया हो, सुप्रीम कोर्ट ने साफ किया कि सरकार को ये देखना जरूरी है कि क्या वाकई में संबंधित व्यक्ति ने इलाज लिया है या नहीं। अगर उसने ऐसे किसी प्राइवेट अस्पताल में इलाज लिया है जो पैनल में शामिल नहीं है, तब भी उसे सभी बिलों का भुगतान होना चाहिए। केवल एक टेक्निकल आधार पर भुगतान किसी भी हालत में नहीं रुकना चाहिए। और ये न्यूज़पेपर की कटिंग के नीचे ये भी लिखा हुआ है, सभी सरकारी कर्मचारियों को भेजकर सूचित करें। अब सभी सरकारी कर्मचारी चाहते हैं कि यदि सुप्रीम कोर्ट ने ये बात कही है तो सरकार को इस फैसले को लागू भी करना चाहिए। सबसे पहले तो आप इस कटिंग में देखेंगे तो आपको यही समझ में आएगा या आपको यही लगेगा कि हाँ, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला सुनाया है या फिर ये बात कही है कि सरकारी कर्मचारियों और पेंशनर्स को देश के किसी भी हॉस्पिटल में मुफ्त में इलाज मिलना चाहिए और यदि वो इलाज अपने पैसे से करवा लेता है तो उसको रिफंड मिलना चाहिए। अब हम इस कटिंग में देखें तो कहीं पे भी तारीख नहीं लिखी हुई है, और तारीख नहीं लिखी हुई तो हमें क्या पता कि ये न्यूज़ आज की है या आज से 10 साल पहले की है। लेकिन इस न्यूज़ को सुनने के बाद में मेरे पास में भी दो कमेंट आए कि क्या ये CGHS में लागू हुआ है तो ECHS में भी लागू हो गया। मैं एक बात यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ECHS पूरा CGHS की तर्ज पे काम करता है। CGHS में जो सुविधा लागू होती है, रेट रिवाइज होती है, वही ECHS में भी लागू होती है। CGHS में जब भी कोई स्कीम आती है तो थोड़े दिन बाद उसको ECHS अडॉप्ट कर लेता है और ECHS में भी वो लागू हो जाती है। तो जैसे CGHS का नाम आता है तो ECHS वाले भी सोचते हैं कि हमारे लिए भी लागू हो चुका होगा। लेकिन अब चलते हैं इस असली न्यूज़ के ऊपर कि ये न्यूज़ कब आई थी और इसकी वर्तमान में क्या स्थिति है।
ये है असली खबर जो आपके सामने है। ये न्यूज़ आई थी 30 सितंबर 2019 को और वही बात लिखी हुई है जो न्यूज़पेपर की कटिंग में लिखी हुई है, लेकिन उसमें तारीख नहीं है, इसलिए हम सोच रहे हैं कि ये समाचार आज का ही है। इसमें भी वही लिखा हुआ है, सरकारी कर्मचारियों को कोर्ट ने दी राहत, कहा मेडिकल सुविधाएं पाना सभी का अधिकार। दरअसल जो मेडिकल कॉलेजों में काम कर रहे सरकारी कर्मचारियों को सुप्रीम कोर्ट ने राहत दी थी। कोर्ट ने इस संबंध में दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि CGHS देश के सभी अस्पतालों में लागू हो, होगा, चाहे वे पैनल में शामिल हो या नहीं। कोर्ट ने इस फैसले से करीब चौवालीस लाख सेवारत और रिटायर्ड कर्मचारियों को फायदा होगा। कोर्ट ने कहा कि अच्छी मेडिकल सुविधाएं पाना प्रत्येक सरकारी कर्मचारी का अधिकार है, इसलिए केंद्र सरकार ऐसे किसी भी बिल का भुगतान करने से मना नहीं कर सकती। तो साथियों, आपको क्लियर हो गया होगा कि मेडिकल कॉलेजों में जो सरकारी कर्मचारी काम कर रहे हैं उनके लिए ये फैसला था। अब कहीं पे भी इसमें यह नहीं लिखा हुआ है कि ये केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए था। तो फैसला किसी और के लिए, और जो न्यूज़पेपर कटिंग में न्यूज़पेपर आई है वो कुछ और ही कह रही है, और उससे आप लोगों को न्यूज़ परोसी जा रही है कि ये ECHS वालों के लिए भी लागू होगा, CGHS में हो गया तो ECHS वालों को भी इसका लाभ मिलेगा। लेकिन ऐसा कहीं नहीं है, आप गलती से भी किसी Non-empanelled हॉस्पिटल में चले गए तो आपका सरकारी रेट नहीं, फुल रेट से बिल बनेगा इलाज का। और जब आप ECHS में क्लेम करने जाएंगे तो सबसे पहले आपसे इमरजेंसी सर्टिफिकेट मांगा जाएगा और उसके बाद जब आपका क्लेम होगा तो वो CGHS रेट से होगा। यदि दो लाख रुपए खर्च हुआ है तो एक लाख दस हज़ार या एक लाख बीस हज़ार रुपये मिलेंगे। तो ऐसी कोई खबर नहीं है कि देश के सभी पैनल्ड और Empanelled हॉस्पिटल में CGHS वाले इलाज करा सकेंगे या ECHS वाले इलाज करा सकेंगे। इस प्रकार की खबरों से सावधान रहें, सतर्क रहें और उस खबर की तथ्यता के लिए या उसकी जो हमने इस वीडियो में सच्चाई निकाली है, इसके लिए आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हो। यह है असली सच्चाई कि यह खबर चार साल पहले की है, तीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस की है, जिसको अभी परोसा जा रहा है अगस्त दो हज़ार तेईस में। बने रहिए चैनल के साथ, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।